Hello friends, welcome back to our W3era YouTube channel. My name is Sachin Kumar Gautam and you are watching website development tutorials for beginners, जिसकी पिछली क्लास में हमने जाना HTML entities, symbols and smileys के बारे में। आज हम जानेंगे HTML के फॉर्म एलिमेंट के बारे में। आइए जानते हैं। फॉर्म, जैसा कि नाम से आपको मालूम चल रहा है, ये एक फॉर्म होगा जिसके अंदर कुछ इनपुट फील्ड होंगे। इनपुट फील्ड मीन्स इसके अंदर आपका नेम, एड्रेस, फोन नंबर, ये सब फील्ड आपको देखने को मिलेगी। फॉर्म सिर्फ आप वेबसाइट पे नहीं देखते हैं, आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऑफलाइन फॉर्म मिलते हैं। आप कभी किसी स्टेशनरी की दुकान पे गए होंगे कोई फॉर्म को फिल करने के लिए, या फिर किसी साइबर कैफे पे गए होंगे फॉर्म को फिल करने के लिए, तो आपको ने देखा होगा कि जो फॉर्म होते हैं उसके अंदर यही चीज़ें होती हैं। आपका name, address, phone number, email, ये सब पूछा जाता है। पर हम क्या पढ़ेंगे, हम फॉर्म पढ़ेंगे HTML, जो हमारी वेबसाइट में या आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हैं उसको आप समझ पाएंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं। किसी वेबसाइट पर या फिर किसी कोई गवर्नमेंट जॉब के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं या किसी और चीज़ के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं, तो उसमें एक कॉमन फील्ड होती है जिसके अंदर आप देखेंगे कि एक इनपुट दे रखा होता है जिसमें आपको अपना नेम फिल करना होता है, नेम। एक होता है आपका ईमेल, ये सभी होते इनपुट ही हैं। एक होता है टेक्स्ट एरिया या कोई मैसेज लिखा होता है, मैसेज। ठीक है, तो ये क्या है, ये सभी इनपुट फील्ड हैं, पर इसका क्या है, टाइप अलग अलग होता है। आप जब यहाँ पे नेम पूछेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, आपका इनपुट टाइप क्या होगा, इन, आपका इनपुट टाइप होगा यहाँ पे टेक्स्ट। और जब आपसे कोई ईमेल पूछेगा तो फॉर्म में क्या, HTML में क्या यूज करेंगे हम, इनपुट टाइप ईमेल, ईमेल। जब हमको कोई, ये क्या है, इस सिंगल लाइन में रहते हैं, जितने भी इनपुट इस तरह के होते हैं, input type text, email, phone, तो ये पासवर्ड, ये क्या, ये सिंगल लाइन इनपुट फील्ड होते हैं जिसके अंदर आपको एक ही लाइन दिखाई देगी। आप कंटेंट कितना भी लिखना चाहें आप लिखेंगे कंटेंट, तो ये आगे आगे इसके अंदर चला जाएगा। लेकिन क्या होता है, ये मैसेज जिसको हम इनपुट फील्ड लेते हैं टेक्स्ट एरिया, ये एक टेक्स्ट एरिया होता है, टेक्स्ट एरिया, इसकी आप हाइट एंड विड्थ अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। लेकिन इसमें हाइट और विड्थ की जगह रो, रोज एंड कॉल्स इससे डिफाइन होती है। रोज से क्या होगी, रोज से आपकी हाइट डिफाइन होगी। अगर आपने रोज थर्टी दी है तो ये हाइट थर्टी हो जाएगी। और अगर आपने कॉल्स थर्टी दी है तो आपकी कॉल्स जो ये चीज है आपकी विड्थ वो इंक्रीज हो जाएगी। तो आप इसमें इसके एट्रीब्यूट होते हैं रोज एंड कॉल्स, तो वो आप इसमें टेक्स्ट एरिया जो इनपुट फील्ड है इसमें आप यूज कर, करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा इसके अलावा बहुत सारे इनपुट फील्ड जो HTML फाइव या पहले भी यूज होते रहे हैं, तो HTML फाइव में और भी कुछ नए नए आ गए हैं, जैसे input field date, input field date, date time, colour, colour आ गया आपकी फाइल। तो ये जो इनपुट फील्ड आए हैं नए, इनको हम एक एक करके अब आगे ब्राउजर पे देखेंगे। ठीक है, आइए ब्राउजर पे चलते हैं, इनको एक एक करके समझते हैं। ठीक है, ये हमारा डब्ल्यू थ्री स्कूल का वेबसाइट है। आइए स्टार्ट करते हैं। HTML forms. An HTML form is used to collect user input. Form का यूज क्या होता है? बेसिकली यूजर से उसका इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए हम HTML form का यूज करते हैं। इसके अंदर क्या आपका name, email, address, phone number या और भी बहुत सारी चीजें इसमें आप ए, अपने यूजर से कलेक्ट करने के लिए फॉर्म बनाते हैं अपनी वेबसाइट में। ठीक है, the user input is most often send to a server for processing. जब हम कोई सर्व, जब कोई फॉर्म बनाते हैं तो यूजर जब उसके अंदर अपना इंफॉर्मेशन फिल करते हैं, उसके बाद एक आपने देखा होगा फॉर्म के नीचे एक सबमिट बटन होती है। सबमिट बटन से क्या होगा कि जब भी फॉर्म में डाटा यूजर ने फिल किया है वो एक, एक सर्वर पे चला जाएगा और सर्वर पे हमारा एक फाइल होती है जिसके जिसका नाम कुछ भी हो सकता है, कोई भी बैकएंड लैंग्वेज जो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होती है जैसे PHP, Python, dot net, तो वहां पे क्या आपका डाटा स्टोर हो जाएगा। आप फाइल का नाम कुछ भी दे सकते हैं, वो अब मैं आगे बताऊंगा आपको। जैसे ये देख लीजिए, first name John, last name Doe और ये सबमिट। एक बार देखते हैं इसको। ठीक है, ये देखिए एक फॉर्म, फॉर्म के अंदर के एट्रीब्यूट आपको बता देता हूँ। पहला एट्रीब्यूट है एक्शन। एक्शन से क्या है, एक्शन से हम उस फाइल का नाम देंगे जहां पर ये फॉर्म फिल होने के बाद डाटा सेव होगा जाके, प्रोसेसिंग होगी जाके। Action underscore page dot P H P, नाम कुछ भी हो सकता है, डॉट पी एच पी इसलिए है क्योंकि इसका जो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, जो बैकएंड, अभी आपको जानने की जरूरत नहीं है, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपको मालूम चलेगी कि ये PHP बैकएंड की स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। तो हमारा जो पेज का नाम है, जो फाइल का नाम है, वो है action underscore page dot P H P, जो हमारे सर्वर पर है। जब आप ये फॉर्म फिल करने के बाद, ये वाला फॉर्म फिल करने के बाद जब सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका जितना भी ये इंफॉर्मेशन है ये सर्वर पे सेव हो जाएगी। किसके अंदर, action underscore page dot P H P file के अंदर। ठीक है, और एक इसके बाद आता है मेथड। मेथड बताता चलता हूँ। मेथड, ठीक है, एक हमारा एट्रीब्यूट था फॉर्म का एक्शन, जिसमें हम फाइल का नेम देते हैं जो हमारे सर्वर पर स्टोर होती है। ठीक है, एक होता है मेथड, किसी भी फॉर्म का डेटे, डेटा को सेंड करने के लिए। ठीक है, दो मेथड होते हैं, एक होता है गेट, एक होता है पोस्ट। ठीक है, एक होता है गेट। ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, गेट मेथड के अंदर क्या होता है, जो भी आप फॉर्म को फिल करने के बाद डेट सबमिट पे जब क्लिक करेंगे तो ये क्या दिखाई देगा, ये आपके जो ये जो यूआरएल है, ये जो टैब है, इसके अंदर ही आपका जो डाटा है ये शो होने लगेगा। तो इस ये पहला पॉइंट है। ठीक है, दूसरा क्या है मेथड, पोस्ट, पोस्ट। ठीक है, इसमें क्या होता है, ये होता है सेंसिबल इंफॉर्मेशन के लिए, आपका कोई पासवर्ड या ईमेल, तो इसमें क्या होगा, या फिर कोई और अदर सेंसिबल इंफॉर्मेशन है उसके लिए हम मेथड पोस्ट का यूज कर, करते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या, जब आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ये इस यूआरएल में शो ना होकर ये जो आपकी action dot P H P page है ये उस पे चला जाएगा। Action dot P H P page पे आपका जितना भी डाटा है तो वो यहाँ पे इस जगह शो नहीं होगा, वो आपका सीधा सर्वर पे जाकर ही सेव होगा, जिसके अलग से कंडीशन होती है। अच्छा, अब पहला लेवल, लेवल क्या है, लेवल आप देख रहे हैं ये जो ऊपर लिखा हो फर्स्ट नेम लास्ट नेम, किसी भी इनपुट को बताने के लिए आप इसके अंदर HTML फाइव में एक नया टैग आया, वो आया एट्रीब्यूट प्लेस होल्डर, जो इसमें दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पे आप कुछ भी इंफॉर्मेशन फिल कर सकते हैं कि enter your first name, enter your last name. ठीक है, तो वो क्या है, वो प्लेस होल्डर का काम है। लेवल का काम क्या है, आप बाहर से एक हेडिंग दे सकते हैं कि इस इनपुट के अंदर आपको क्या फिल करना है। आप यहाँ पे आप देख सकते हैं लेवल में लिखा हुआ है फर्स्ट नेम। फर्स्ट नेम मतलब आपका, आपको अपना नाम फर्स्ट नेम। अगर मेरा नाम सचिन कुमार है तो मैं सचिन इस फील्ड में लिखूंगा और लास्ट नेम कुमार है तो मैं इसमें लिखूंगा, सिंपल सा। उसके बाद मैं सबमिट पे क्लिक कर दूंगा। ठीक है, अब क्या है, पहला एट्रीब्यूट देखते हैं लेवल का, फोर एट्रीब्यूट। फोर में क्या है, आप नाम दे सकते हैं कुछ भी, मैंने दिया एफ नेम। ठीक है, उसके बाद क्या है, मैंने फर्स्ट नेम लिख दिया लेवल, उसके बाद बी आर टैग लगा दिया लाइन ब्रेक करने के लिए। इनपुट टाइप टेक्स्ट, ये मेरा क्या है टाइप टेक्स्ट, इससे मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। अगर मैं लिखना चाहूँ कोई भी कैरेक्टर इंग्लिश का तो मैं लिख सकता हूँ। इसमें नंबर भी लिखना चाहूँ तो वो भी प्रिंट हो जाएंगे, क्योंकि मेरा इनपुट टाइप टेक्स्ट है और टेक्स्ट के अंदर आप नंबर, कैरेक्टर कुछ भी लिख सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद आता है आईडी। आईडी का नेम मेन पर्पज क्या होता है कि आपने कभी देखा होगा, ए, मैं आपको आगे बताऊंगा, रेडियो बटन या फिर चेक बॉक्स होता है जिसके अंदर छोटे छोटे से सर्किल होते हैं, फॉर का आईडी से क्या रिलेशन होता है, क्या कनेक्शन होता है, वो मैं आपको बताता हूँ। आईडी, आईडी अगर आपने फॉर और इसका आईडी का नाम सेम दिया है, उससे क्या होगा, अगर आप इस पे भी क्लिक करेंगे, इस पे आई लेवल पे, फिर भी ये इनपुट सेलेक्ट हो जाएगा, क्योंकि कुछ इनपुट ऐसे होते हैं, input type radio, input type check box, जो साइज में बहुत छोटे होते हैं, इनपुट बहुत सर्किल में छोटे होते हैं, ठीक है। तो उन उसके लिए क्या करेंगे, हम लेवल में जो नाम दे देंगे, अगर लेवल पे क्लिक करेंगे तो वो सेलेक्ट हो जाएंगे। ये हमारा, ये हमारा आईडी और फॉर का मेन पर्पज होता है। उसके बाद आता है नेम। नेम सबसे इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट होता है फॉर्म के लिए, क्योंकि नेम ही जो सर्वर साइड स्क्रिप्टेड लैंग्वेज होती है उसको ही ये डाटा सेंड करेगा कि जो नेम जो है हमारा इनपुट ये वो कलेक्ट करता है स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज जो होती है सर्वर साइड पे। इस अगर ये आप नहीं फिल करेंगे तो आपका डाटा फॉर्म अगर सबमिट कर भी देंगे तो आपके सर्वर पर डाटा नहीं जाएगा। तो इसके लिए क्या करेंगे आप, उसके लिए आपको नेम एट्रीब्यूट बहुत जरूरी है कि इसके बिना आप फॉर्म का जो डाटा है वो आप सेव नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगला एट्रीब्यूट है हमारा वैल्यू। वैल्यू क्या होता है, बाय डिफॉल्ट एक वैल्यू देने के लिए, जैसे मान लीजिए ये देखिए लास्ट नेम, इसके अंदर डॉय वैल्यू दे रखी है, वैल्यू डॉय, तो इसको आप पहले से दिखा सकते हैं कि भाई आपको यहाँ पे अगर कोई वैल्यू फिल नहीं हो, करता है तो ये बाय डिफॉल्ट ये वाली वैल्यू फॉर्म में सबमिट हो जाए। अगर लेकिन इसका एक दिक्कत ये रहती है कि आपको जब अपना नाम लिखना है, मुझको, मुझे अगर यहाँ कुछ लिखना होगा तो मुझे पहले ये वैल्यू, आप देख रहे हैं पहले मुझे ये वैल्यू डिलीट करनी होगी, तो मुझे ये पहले वैल्यू डिलीट करनी होगी तब जाके मैं अपना नाम लिख सकता हूँ, ठीक है। लेकिन एक होता है प्लेस होल्डर, आपको यहाँ प्लेस होल्डर बताता हूँ। मैं वैल्यू ब्लैंक कर देता हूँ और यहाँ एट्रीब्यूट यूज करता हूँ प्लेस होल्डर, प्लेस होल्डर, ठीक है। अब आप देखेंगे मैंने वैल्यू क्या किया, वैल्यू ब्लैंक कर दी है और यहाँ पे एक एट्रीब्यूट यूज किया प्लेस होल्डर, जो HTML फाइव में लेटेस्ट आया था, ठीक है, एंटर लास्ट नेम। अब मैं इसको क्या करूंगा, जैसे ही मैं इसको रन करूंगा तो आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे एक एंटर लास्ट नेम इस तरह का टेक्स्ट आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन इस वैल्यू क्या है, ये देखो, ये वैल्यू और ये प्लेस होल्डर, आपको इसकी कलर में डिफरेंस नजर आएगा कि ये ब्लैक है, ये थोड़ा सा ग्रे कलर है, क्योंकि इसको अगर यहाँ पे आप फर्स्ट नेम में अगर आप वैल्यू दे रहे हैं या कुछ भी दे रहे हैं तो वैल्यू को चेंज करने से के लिए पहले हमको इसको हटाना पड़ेगा, ठीक है, उसके बाद हम अपना नाम लिख सकते हैं। पर प्लेस होल्डर में क्या होता है, प्लेस होल्डर में क्या होगा, प्लेस होल्डर में आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे आपको क्या फिल करना है, पर आप जब इस पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट ही यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं।
ठीक है, उसको आपको डिलीट करने की जरूरत नहीं है, वो आपको बस एक दिखाने के लिए होता है कि हाँ यहाँ पे आप क्या इनपुट फिल हम करवाना चाहते हैं, बस वो इतना ही काम है इसका प्लेस होल्डर का। ठीक है, फिर आगे label, L name, last name, ये सेम इसकी कॉपी करके यहाँ पे लिखा गया है। उसके बाद आता है input type submit. Submit main main button है, मतलब मेन इनपुट है किसी फॉर्म का, क्योंकि आप फॉर्म बना लेंगे और अगर उसमें आप इनपुट टाइप सबमिट या बटन टाइप सबमिट नहीं देंगे तो ये फॉर्म बनाने का कोई मतलब ही नहीं। अगर आप इसको सबमिट ही नहीं करवाएंगे, इसका डाटा आप कलेक्ट ही नहीं करेंगे, पूरा फॉर्म फिल होने के बाद आपको सबमिट बटन देनी है। उसमें क्या है, जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे फॉर्म का जितना भी डाटा है या जितना भी आपने फिल किया इंफॉर्मेशन, वो क्या होगी, इस एक्शन के द्वारा जो action underscore page dot P H P इस फाइल में जाके सेव हो जाएगी। मेथड आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं, गेट या पोस्ट, लेकिन इतना याद रखें जब आपको कोई सेंसिबल इंफॉर्मेशन अपने सर्वर पर या अपने फॉर्म से कलेक्ट करनी है तो उसके लिए आप पोस्ट मेथड का ही यूज करें, और अगर आपको नॉर्मली कोई क्वेरीज बनानी है तो उसके लिए आप गेट मेथड का यूज कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Form element is used to create an HTML form for user input. ये एक कंटेनर होता है जिसके अंदर आप अलग-अलग टाइप के इनपुट टाइप आप सेव कर सकते हैं। Form element is a container for different types of input elements. अलग-अलग प्रकार के इनपुट टाइप जो होते हैं उनको आप फॉर्म में इंक्लूड करते हैं, जैसे text field, check box, radio, submit button. इसको मैं आगे बताऊंगा चेक बॉक्स और रेडियो क्या होते हैं। First input, the HTML input element is the most use for element. Input क्या है, एक आपको फील्ड क्रिएट करके देता है जिससे आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। उसके अंदर आप टेक्स्ट, फोन नंबर कुछ भी ले सकते हैं। ठीक है, उसको इनपुट के अंदर डेटा को फैच करने के लिए, डेटा कलेक्ट करने के लिए अलग-अलग उसके टाइप होते हैं। इनपुट सेम रहता है, उसके टाइप चेंज हो जाते हैं। जैसे इनपुट टाइप टेक्स्ट, तो इसके अंदर क्या है, display a single line text input. एक सिंगल लाइन में आप कुछ भी कंटेंट या कुछ भी टेक्स्ट आप इन मतलब लिख सकते हैं। सेकंड है हमारा इनपुट टाइप रेडियो। इसका क्या होता है, display is a radio button for selecting one of many choices. इसमें आपको जैसे आपने देखा होगा जेंडर, जेंडर के आगे लिखा होता है मेल और फीमेल, तो आप उसमें से कोई एक ही सिलेक्ट कर सकते हैं, या तो आप मेल करेंगे या आप फीमेल करेंगे, दोनों एक साथ सिलेक्ट नहीं होगा। ये होता है इनपुट टाइप रेडियो से। थर्ड है हमारा input type check box. Display is check box for selecting zero और मोर ऑफ मैनी चॉइसेस। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर आप एक से ज्यादा आप सेलेक्ट कर सकते हैं इनपुट। जैसे मान लीजिए आपकी हॉबी, हॉबी आपकी एक से ज्यादा हो सकती है, दो से ज्यादा हो सकते हैं। किसी को स्पोर्ट्स पसंद है, म्यूजिक पसंद है, रीडिंग पसंद है, तो आप इसमें अगर आपको चार या पांच दे रखा है तो आप चार पांच और सब सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप कोई एक या दो भी सेलेक्ट कर सकते हैं। पर रेडियो में क्या होता है, रेडियो में आप केवल एक ही सेलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद है इनपुट टाइप सबमिट, ये मैंने आपको बता दिया। फॉर्म फिल करने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद ही फॉर्म आगे सबमिट होगा। अगर आप ये बटन यूज नहीं करेंगे तो आपका इन फॉर्म बनाने का कोई मतलब नहीं रहता है। इनपुट टाइप बटन, ये क्या है, डिस्प्ले ए क्लिकेबल बटन। इसमें क्या है, आप एक क्लिकेबल बटन बनाने के लिए आप इनपुट टाइप बटन यूज कर सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट, इनपुट टाइप टेक्स्ट, इसका एग्जांपल देख लेते हैं। सिंपल जो हमने देख लिया है, आप लेबल यूज करेंगे, आप फर्स्ट नेम डालेंगे, उसके बाद इनपुट टाइप टेक्स्ट, एक बार फिर देख लेते हैं। ये वही एग्जांपल है। लेबल आपको बताना चाह रहा है कि इसके अंदर आप कुछ भी कंटेंट लिख सकते हैं। ये हमारा इनपुट है, इसके अंदर कैरेक्टर, नंबर्स और कुछ भी, ठीक है। सेकंड है हमारा लेबल। लेबल मैंने आपको बताया लेबल क्या करता है, इसके और भी दो तीन यूज हैं वो देख लेते हैं। Notice the name of label element in the example above जो आप देख रहे हैं, तो इसका यूज क्या है, label tag defines a label for many form element. जितने भी इनपुट फील्ड दिए जाते हैं उसका क्या पर्पज है, क्या उसके अंदर इनपुट फील्ड करवाना चाहते हैं, वो आप लेबल में हेडिंग दे सकते हैं, लेबल में कंटेंट दे सकते हैं, first name, last name, password, वो आप लेबल के अंदर दे सकते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है इसका, the label element is useful for screen readers users because the screen reader will be read out loud the user focus on the input element. इससे क्या होता है, कुछ होता है विजुअली डिसेबल्ड पीपल होते हैं, वो क्या करते हैं, स्क्रीन रीडर ऑन कर लेते हैं। तो स्क्रीन रीडर ऑन करने से क्या होगा कि अगर वो इनपुट पे क्लिक करेंगे तो लेबल के अंदर जो कंटेंट होगा, ठीक है, वो जो स्पीकर है, मतलब जो सिस्टम है, वो उसको बताएगा कि भाई ये इस लेबल के अंदर क्या लिखा है। अगर फर्स्ट नेम लिखा होगा तो जैसे आप इनपुट पे क्लिक करेंगे, जिसको सही से दिखाई नहीं दे पा रहा है, तो वो क्या करेगा, लेबल को बोल देगा बहुत तेज आवाज में कि भाई ये फर्स्ट नेम है, आपको इसमें फर्स्ट नेम फिल करना है। तो ये इसलिए भी यूज होता है। तीसरा पॉइंट है हमारा label element also helps user who have difficulty clicking on very small region such as radio buttons और checkbox, because when the user clicks the text within the label element it toggles the radio button और चेकबॉक्स। जो मैंने आपको बताया कि लेबल का ये भी काम होता है कि लेबल के अंदर अगर आप फोर एट्रीब्यूट का यूज करते हैं और इनपुट के अंदर आईडी एट्रीब्यूट का यूज करते हैं और दोनों को सेम नाम देते हैं, तो आप इनपुट की जगह अगर लेबल पे भी क्लिक करेंगे तो आपका वो इनपुट टाइप सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The for attribute of the label tag should be equal to ID attribute. जो मैंने आपको बताया कि इनपुट के आईडी और लेबल के फोर एट्रीब्यूट को सेम नाम देने से इंटरकनेक्ट हो जाते हैं। Radio button, the input type radio defines a radio button. Radio button को यूज करने के लिए हम इनपुट टाइप रेडियो लिखते हैं, ठीक है। एग्जांपल देखते हैं इसका।
ठीक है, ये एक फॉर्म है जिसके अंदर इनपुट टाइप रेडियो, उसके अंदर क्या क्या आपके नेम देगा, फेवरेट लैंग्वेज। आप देख लीजिए, choose your favourite web language, ये फॉर्म बना रखा है जिसके अंदर वन टू थ्री तीन रेडियो, रेडियो बटन को समझने का सिंपल सा तरीका है कि ये राउंड में रहेगी और चेकबॉक्स जो होता है वो हमेशा आपका एक स्क्वायर में रहेगा। ठीक है, तो ये रेडियो बटन है, इसमें आप choose your favourite web language. अब अगर रेडियो बटन आप इनपुट टाइप यूज कर, कर रहे हैं तो इसका सिंपल सा मतलब है कि आप इन तीनों में से सिर्फ एक ही सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर मैं इसको सेलेक्ट कर लूंगा तो यही रहेगा, अगर मैं इसको सेलेक्ट करना चाहूंगा तो ये यहाँ से हट जाएगा। देखिए इन तीनों में से आप एक ही सिलेक्ट कर सकते हैं। ये है रेडियो बटन का काम। आगे बढ़ते हैं, input type check box. Check box का एग्जांपल देख लेते हैं। फॉर्म है, फॉर्म के अंदर इनपुट टाइप चेक बॉक्स क्या है, व्हीकल के नेम दे रखे हैं, आपके पास कौन सा व्हीकल है ये हमारे इस फॉर्म में दिखा रखा है। Input type check box define से चेक बॉक्स, अगर आप किसी इनपुट का टाइप चेक बॉक्स देंगे तो वो आपको चेक बॉक्स दिखाई देगा। जो चेक बॉक्स आपको मैंने बताया था स्क्वायर में होता है। ठीक है, अब इसमें क्या है, रेडियो में क्या था, हम एक ही सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसमें क्या है, आप आपको बाइक भी पसंद हो सकती है, आपके पास बाइक भी हो सकती है, कार भी हो सकती है, बोट भी हो सकती है। तो आप तीनों पे क्लिक करना चाहें तो तीनों पे क्लिक कर दें कि मेरे पास बाइक भी है, कार भी है और बोट भी है, सिंपल सी बात है। लेकिन रेडियो में क्या कर सकते हैं, आप एक ही फील्ड सेलेक्ट कर सकते हैं। The submit button, input type submit, इसका मैंने आपको बता दिया कि जब किसी फॉर्म को फिल करने के बाद उसको अगर सबमिट करेंगे तभी वो फॉर्म पूरा प्रोसेस होने के लिए आपकी बैक एंड की जो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है जिसका आप एक्शन देते हैं उस फाइल का नाम action underscore page dot P H P या कुछ भी नाम हो सकता है, वहां पर आपका डाटा जाएगा। तो वो जब तक नहीं जाएगा जब तक आप इनपुट टाइप सबमिट का यूज नहीं करेंगे और आप सबमिट नहीं करेंगे। ठीक है, तो वहां यही लिखा है the form handler is typically a file on the server. Server पर एक फाइल होती है with a script for processing input data, जिसके अंदर एक स्क्रिप्ट लिखी होती है जो आपके फॉर्म को प्रोसेस करेगी। ठीक है, और आपका जितना भी इंफॉर्मेशन है उसको कलेक्ट कर लेगी। ये सिंपल सी चीज है, आपको दिखा देता हूँ। एक फॉर्म है, हमने एक्शन दिए action underscore page dot P H P, label first name input, label last name, उसके बाद इनपुट। ठीक है, उसके बाद लास्ट में दिया input type submit value submit, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं फर्स्ट नेम लास्ट नेम। अगर मैं इसको सबमिट करूंगा तो आप देखेंगे कि एफ नेम में जॉन एंड लास्ट नेम में एल नेम जो दे रखा है डॉय, ये आपको दिखाई देगा। तो बस यही काम है इनपुट टाइप सबमिट का कि जब आप फॉर्म फिल करते हैं उसके बाद आपको इनपुट टाइप सबमिट का यूज करना है, जिससे आपका जितना भी इंफॉर्मेशन है वो सर्वर पर जाकर स्टोर हो सके।
अब आता है नेम एट्रीब्यूट। नेम एट्रीब्यूट मैंने आपको बताया है कि जो नेम एट्रीब्यूट है वो ही मेन एट्रीब्यूट है आपका किसी भी इनपुट टाइप का। अगर आप नेम एट्रीब्यूट नहीं देंगे तो वो इनपुट में जो डेटा आपने फिल किया है वो उसको कलेक्ट नहीं कर पाएगा। That each input field must have a name attribute. ये स्ट्रिक्टली कहा गया कि जितने भी इनपुट नेम है, जितने भी इनपुट फील्ड है, उसके अंदर नेम एट्रीब्यूट का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। If the name attribute is omitted the value of input field not be send at all. अगर आप नेम एट्रीब्यूट नहीं लगाएंगे इनपुट फील्ड के अंदर तो जो डेटा इनपुट फील्ड में आपने फिल किया है वो सर्वर तक पहुंचेगा ही नहीं। This example will not submit the value of the first name input. आप देखेंगे एक लेवल है 4, ठीक है, उसके बाद क्या input type text ID value तो दे रखी है, पर इसमें क्या है नेम नहीं दे रखा, नेम नहीं दे रखा है तो आप जब फॉर्म को फिल करेंगे, ये मेरा फर्स्ट नेम है, अगर मैं इसको लिख देता हूं जॉन आई, ठीक है, ये मेरा नाम है। अब मैं जब इसको सबमिट करूंगा तो आप देखेंगे ये मेरा इनपुट क्या आ रहा है, ब्लैंक आ रहा है, क्योंकि इसके अंदर मैंने नेम एट्रीब्यूट दिया ही नहीं। अगर मैं नेम एट्रीब्यूट नहीं दूंगा तो मेरा ये फॉर्म आगे सबमिट नहीं हो पाएगा। अब देख लेते इस, इसको हम देखते हैं, ठीक, इसको हम देते हैं नेम एट्रीब्यूट, नेम एट्रीब्यूट देते हैं एफ नेम, एफ नेम, ठीक है। बस नेम लिखते वक्त आपको इतना याद रखना है कि जो नेम आपने यहाँ दिया है, ठीक है, तो वो आप हमेशा इनपुट में दें, ना कि आप लेबल में दें। नेम एट्रीब्यूट हमेशा यूज किया जाता है इनपुट में, लेबल में नहीं दिया जाता है, ठीक है। तो अब मैंने क्या किया है, मैं नेम एट्रीब्यूट दे दिया। इसके बाद में जब मैं रन करूंगा, रन करने के बाद मैं फॉर्म फिल करूंगा जॉन डॉय, ठीक है, मैंने एक इनपुट बनाया था फर्स्ट नेम, मैंने उसको वैल्यू दे दी जॉन डॉय। जब मैं सबमिट करूंगा तो आप देखेंगे कि मेरा जो एफ नेम था उसके अंदर जॉन डॉय वैल्यू आ रही है, क्योंकि मैंने यहाँ पे क्या कर रखा है, फॉर्म में इनपुट टाइप में नेम एफ नेम दे रखा है, मतलब नेम जो एट्रीब्यूट है उसका यूज किया। अगर मैं यूज नहीं करूंगा तो ये यहाँ पे ब्लैंक आएगा। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी HTML form से रिलेटेड फर्स्ट क्लास, जिसमें आपने जाना HTML form व उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इनपुट फील्ड्स के बारे में, ठीक है। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए लाइक शेयर एंड subscribe करें हमारे W3era यूट्यूब चैनल को। Thank you.